दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Chrome Browser App का नोटिफिकेशन बंद कैसे करते हैं दोस्तो आप किसी भी वेबसाइट का कोई भी नोटिफिकेशन बहुत ही आसानी से बंद कर सकते हैं क्या होता है कि जब आप एर साइट पे जाते हैं और वहां पे आपको Allow करने को बोलता है को तो आप Allow कर देते हैं तो आपको लगाता नोटिफिकेशन आने लगता है तो आप उस नोटिफिकेशन को बहूत ही आसानी से बंद कर सकते हैं बस वीडियो को आप देखते रहे आपको क्या करना दोस्तों आपको Chrome Browser app को पहले तो open कर लेना है जहां कई भी होगा उस पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपको ऊपर में यहां पर 3.0 दिखेगा मेरे में update आया हुआ है इसलिए इस तरीके का दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर करने के बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे थूरा सा तो आपको एक सेटिंग का ओप्शन दिखेगा इस पे आपको क्लिक करना है इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको थूरा सा नीचे आना है थूरा नीचे आएंगे तो आपको एक ओप्शन दिखेगा नोटिफिके देखेगा तो अब आप नीचे आएंगे तो यहां पर आपको दिखेगा साइट्स का Right यहाँ पर आपको वो website दिखेगा जिसका आपने notification अलाव किया हुआ जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर यह सब notification अलाव कर दिया हूँ आपको दिखाने के लिए इसी तरीके से website जो भी website का आपने notification अलाव किया होगा वो आपको show करेगा देख सकते हैं यहाँ पे Quinemaster.com का notification लाओ है YouTube.com का notification लाओ है अब YouTube का notification मुझे यहाँ पे मिल जाएगा website का तो बारबा मुझे यहाँ पे वो notification सोग करेगा तो इसका off करने के लिए आपको यहां पे सबको off कर देना है जिसका जिसका आप off करना चाहते उसका कर सकते आप चाहे तो सबका भी off कर सकते हैं इसी तरीके से आपको off कर देना है यहां से आप इस website का कोई भी notification मुझे नहीं मिलेगा अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि कोई भी notification आपके phone पे नहीं आए chrome browser का तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों आपको यहां पे direct इसे off कर देना है off करने के बाद दोस्तों आप कोई भी आपका notification आप में नहीं आएगा किसी भी परकार कर तो इस तरीके से आप chrome browser के notification को आप बंद कर सकते हैं और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करतीजिए